तो गाइस IPL दो हज़ार चौबीस स्टार्ट होने में चंद दिनों का समय बचा हुआ है और गाइस जैसे जैसे ipl करीब जाता जा रहा है सभी टीमों के लिए अपने टीम के कैंप के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आ रही है। और गाइस इसी के रिगार्डिंग Chennai super kings के रिगार्डिंग भी काफी ज्यादा न्यूज निकल के आ रही है और इनके फैंस काफी ज्यादा एक्टिव रहते हैं और उसी का फल हम लगातार देते हैं। और जितने सभी सब्सक्राइबर्स हैं उन सभी को मैं लगातार एक से बढ़ के एक न्यूज देता रहता हूं। और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन सा खिलाड़ी कब तक फिट हो जाएगा और कौन सा खिलाड़ी रूल्ड आउट होने के कगार पे है Chennai super kings के टीम में। तो गाइस आज इंजरी के रिपोर्ट के बारे में बात होने वाली है, कौन सा खिलाड़ी कब तक फिट होगा। और गाइस इसी के कड़ी में वीडियो काफी डिटेल और काफी इंटरेस्टिंग है। और जो लोग भी चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किए, हमारे रोड टू फोर्टी के सब्सक्राइबर्स गाड़ी चल पड़ी है। तो गाइस जो लोग भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किए फटाफट से नीचे देख लीजिएगा। सिर्फ आपको छोटा सा एक योगदान देना है, सिर्फ आपको ऐसे बटन दबाना है, सब्सक्राइब हो जाएगा। तो फटाफट चैनल सब्सक्राइब करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग वही बात करने वाले हैं कि कौन से इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर कब तक फिट हो जाएंगे और एक्सपेक्टेड फिट डेट क्या रहने वाला है, सब चीजें इस वीडियो में बताऊंगा। तो गाइस जो सबसे पहले खिलाड़ी सामने निकल के आ रहे हैं वो निकल के आ रहे हैं शिवम दुबे। शिवम दुबे Chennai super kings के लिए काफी बड़े खिलाड़ी हैं और एक टाइम पे बात करें तो अपर ऑर्डर में आके ऐसे लंबे चौड़े छक्के लगाने वाले खिलाड़ी की सबसे ज्यादा जरूरत रहती है किसी भी टीम में अगर आप देखेंगे। और ऐसे में अगर बात कर लिया जाए तो यहाँ पे वही चीज सामने निकल के आ रही है कि Chennai super kings भी इस तरीके के खिलाड़ियों को जाने नहीं देना चाहती है, लेकिन साइड स्ट्रेन की वजह से शिवम दुबे ने कुछ मुकाबले मिस करने के बारे में यहाँ पे देखते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसा लग रहा है कि साइड स्ट्रेन की वजह से कुछ मुकाबले, कुछ हद तक मुकाबले यहाँ पे हो सकता है शिवम दुबे मिस करते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन इस पे आखिर मेडिकल रिपोर्ट क्या करती है अब हम उस पर बात करेंगे। तो गाइस इनकी जो साइड स्ट्रेन की इंजरी है वो माइनर इंजरी है, यानी कि इनकी जो साइड स्ट्रेन की जो इंजरी निकल के आ रही है वो बहुत ही माइनर, बहुत ही छोटी सी निकल के आ रही है। और ऐसा एक्सपेक्टेड कहा जा रहा है कि बीस मार्च तक एक्सपेक्टेड है कि शिवम दुबे फिट हो जाएंगे। हाँ गाइस जो साइड स्ट्रेन मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि काफी बड़ी होती है, ऐसा हो सकता है कि दो से तीन महीने लग सकते हैं, लेकिन इनके माइनर निकल के आए हैं। तो यहाँ पे यही चीजें हैं कि जब इनको जब इंजरी बड़ी होने की कंसर्न आई थी तो उसी टाइम पे शिवम दुबे ने पुल आउट कर लिया है रणजी ट्रॉफी से, और फायदा यही इनका निकल के आ रहा है कि ये छोटे से इंजरी से बच के उसके बाद ये ipl में हिस्सा ले सकते हैं, ऐसा कहना है। और इसी तरीके की चीजें आगे निकल के आ रही हैं। तो भाई फाइनली बात करने वाले हैं दूसरे खिलाड़ी को लेकर, तो रचिन रविंद्र का नाम आता है। रचिन रविंद्र को क्या हुआ है, लेफ्ट हैंड पेन हुआ है, यानी कि जो लेफ्ट हैंड है उसकी यहाँ पे पुल हुआ था, नसें पुल हुई थी, उसकी वजह से इनको लेफ्ट हैंड पेन हुआ था। तो यहाँ पे इनकी इंजरी का क्या कंसर्न निकल के आया है, तो ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो सीरीज था वो पूरा, उसके बाद जैसे ही ये दिक्कत समझ में आया उन्होंने टी ट्वेंटी I series यहाँ पे मिस कर दिया है। लेकिन उसके साथ अगर बात करें तो इनके जो मसल पुल होने की जो फिट एक्सपेक्टेड फिट डेट है वो फर्स्ट वीक ऑफ मार्च, यानी कि फर्स्ट वीक ऑफ मार्च तक ये पूरी तरीके फिट हो जाएंगे। यानी कि रचिन रविंद्र की ओर से ग्रीन सिग्नल है कि ये खिलाड़ी पूरी तरीके फिट हो जाएगा और ये IPL दो हज़ार चौबीस में शिरकत करते हुए नजर आने वाले हैं। तो भाई फाइनली बात करने वाले हैं तीसरे खिलाड़ी के बारे में, लेकिन उसके पहले आपको Telegram को ज्वाइन करना है। क्यों ज्वाइन करना है? क्योंकि मात्र तीन से चार दिन बचे हुए हैं। अब तो आपको यहाँ पर Telegram पे आपको एक एक पिक्चर, फोटोज, धोनी के लंबे लंबे छक्के, और सभी टीमों के कैंप की वीडियो सब चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तीन बात मात्र तीन दिन बचे हैं तो Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पे आपको सौ दो सौ फोटोज रोज आपको वहां पे मिलेंगी। तो फोटोज वीडियोस के लिए आपको Telegram को तो फॉलो करना पड़ेगा, तो फटाफट जाके Telegram को फॉलो कर लीजिएगा। तो गाइस फाइनली बात करने वाले हैं अगले न्यूज के बारे में। तो गाइस जो अगला खिलाड़ी निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है डेरल मिचेल। डेरल मिचेल की बात कर लें तो फुट इंजरी हुआ था लगभग यहाँ पे दो हफ्ते पहले, और जो कि इंजरी हुआ था वो साउथ अफ्रीका के खिलाफ हुआ था और उसके वजह से वो अगला टेस्ट मिस कर दिया था। लेकिन अभी तक ये फिट होते हुए नजर नहीं आए, अभी तक ये टी ट्वेंटी I के मुकाबले नहीं खेलते हुए नजर आए हैं डेरल मिचेल, और उसके बाद समस्याएं बढ़ गई हैं। लेकिन यहाँ पे रिकवरी की बात कर लें तो ये पूरी तरीके से फिट हैं और ग्राउंड पे बीस मार्च तक निकलते हुए नजर आएंगे। हाँ गाइस, बीस मार्च तक एक्सपेक्टेड डेट है कि पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट फिट हो जाएंगे और जो फुट इंजरी है वो पूरी तरीके से सही हो चुका है डेरल मिचेल का। बस थोड़ा सा डॉक्टर ने बेड रेस्ट और यहाँ पे थोड़े से चीजों का फंगल करने को मना किया है, सिर्फ यही दिक्कत है, नहीं तो ये बीस मार्च तक ये भी फिट होते हुए नजर आएंगे। यानी कि डेरल मिचेल की तरफ से भी ग्रीन सिग्नल है और ये भी पूरी तरीके से एक्सपेक्टेड है कि टाइम से पहले ये भी फिट होते हुए नजर आएंगे। तो भाई फाइनली बात करने वाले हैं चौथे खिलाड़ी के बारे में, डेवन कॉनवे। कॉनवे के इंजरी की बात कर लें तो यहाँ पे फिंगर इंजरी हुआ था, अब फ्रैक्चर नहीं है वो मैंने कल ही आपको बता दिया है, लेकिन अभी इनके पे कोई रिपोर्ट ही नहीं निकल के आई है कि ये कब तक फिट हो जाएंगे। तो जब रिपोर्ट नहीं निकल के आई है तो चीजें अभी तक कोई भी हम लोग ऐसे फैसले नहीं ले सकते, तो इसलिए अभी डेवन कॉनवे को अभी हम होल्ड पे रखते हैं कि अभी ये पूरी तरीके फिट होंगे कि नहीं होंगे। अभी इस पे कोई रिपोर्ट नहीं निकल के आई है, जैसे ही रिपोर्ट निकल के आएगी मैं बता दूंगा। लेकिन डेरल मिचेल की बात करें तो फिलहाल के लिए अभी अभी जो चीजें हैं वो इशू में अभी फंसी पड़ी हैं, तो अभी कोई भी क्लियरेंस निकल के नहीं आ रहा है, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि ipl से पहले फिट हो जाएंगे। तो भाई पांचवें खिलाड़ी की बात करें मुकेश चौधरी। मुकेश चौधरी पूरी तरीके फिट हो चुके हैं और वो ipl दो हज़ार चौबीस में शिरकत करेंगे। इनके में जीरो परसेंट यहाँ पर रिस्क है, यानी कि जीरो परसेंट यहाँ पे इंजरी कंसर्न है, ये पूरी तरीके फिट है और ipl दो हज़ार चौबीस का पूरा मुकाबला खेलते हुए नजर आएंगे। तो गाइस ये थे चेन्नई के पांच खिलाड़ी जो कि अभी तो फिलहाल चोटिल थे, लेकिन कब तक फिट हो जाएंगे एक्सपेक्टेड डेट मैंने आपको बता दिया। सो गाइस फाइनली आप बताएगा कि कौन सा खिलाड़ी को सबसे इंपॉर्टेंट है और वो अगर इंजरी की वजह से मिस करेगा तो चेन्नई को घाटा होगा। आपकी अपनी जो राय कमेंट जरूर कमेंट करिएगा। वीडियो लाइक कमेंट कीजिए, शेयर करिए। तो, तो फिलहाल के लिए वीडियो एंड करते हैं आपको अपनी एनालिसिस के साथ।